सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हार्ट डिजीज़ में दी जाने वाली एक टेबलेट के बारे में हम जानेंगे, जो टेबलेट दो दवाओं rosuvastatin तथा fenofibrate का कॉम्पोजिशन है। हम इस वीडियो में जानेंगे इस दवा में जो rosuvastatin तथा fenofibrate है, ये दोनों ही दवाइयाँ क्या है, ये दोनों दवाइयाँ किस तरह से कार्य करती है, इस टेबलेट में क्या क्या स्ट्रेंथ में मिलाई गई है, इस टेबलेट को मेडिकल स्टोर पे क्या नाम से हम खरीद सकते हैं, इस टेबलेट का प्रयोग किन किन स्थितियों में किन किन बीमारियों में लिया जाता है, इसे किस तरह से लिया जाना चाहिए जैसे कि बेटर रिजल्ट मिले, और यदि किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या क्या हो सकते हैं। ये सभी बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें जिससे कि इस कॉम्बिनेशन टेबलेट के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस टेबलेट में rosuvastatin एक स्टेटिन क्लास की दवा है जो हमारे ब्लड में लिपिड के लेवल को कम करती है। लिपिड में मुख्य रूप से cholestrol तथा ट्राइग्लिसराइड होते हैं। rosuvastatin हमारे शरीर में एचडीएल जो गुड cholestrol है इसकी मात्रा को तो बढ़ाती है और जो एलडीएल है बैड cholestrol है इसके प्रोडक्शन को कम करती है। और इस टेबलेट जो fenofibrate है यह एक second generation fibric acid derivative है जो एक प्रोड्रग के रूप में कार्य करती है। साथ ही यह अलग फाइब्रेट्स जो है अदर फाइब्रिक एसिड डेरिवेटिव है उनसे बेहतरीन है, मोर एक्टिव और अच्छा रिजल्ट देती है। यह fenofibrate हमारे शरीर में जो फैट तथा लिपिड है इनको तोड़ती है, साथ ही जो यूरिक एसिड है इसके एक्सक्रीशन को भी बढ़ाती है, जिससे कि हमारे शरीर में एचडीएल जो गुड cholestrol इसकी मात्रा बढ़ जाती है और एलडीएल तथा ट्राइग्लिसराइड है इन दोनों की मात्रा कम हो जाती है। जब भी किसी मरीज को rosuvastatin का सिंगल साल्ट में दी जाए उन्हें अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता तो उस स्थिति में rosuvastatin तथा fenofibrate कॉम्बिनेशन की यह टेबलेट दी जाती है। अगर इस टेबलेट की स्ट्रेंथ की बात करें तो यह टेबलेट तीन से चार अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, उसे हम यहाँ पे जान लेते हैं। सबसे पहली स्ट्रेंथ में rosuvastatin 5 मिलीग्राम तथा fenofibrate 67 मिलीग्राम होता है। दूसरी स्ट्रेंथ में rosuvastatin 10 मिलीग्राम तथा fenofibrate 67 मिलीग्राम। तीसरे स्ट्रेंथ में rosuvastatin 20 मिलीग्राम तथा fenofibrate 67 मिलीग्राम होता है। यहाँ पे rosuvastatin की स्ट्रेंथ है वह चेंज हो रही है, fenofibrate की स्ट्रेंथ वही है। कुछ कंपनियां इसकी एक और स्ट्रेंथ निकालती है, वह है rosuvastatin 20 मिलीग्राम तथा fenofibrate 160 मिलीग्राम। और कुछ ही कंपनियां हैं जिसकी दो स्ट्रेंथ और निकालती है, वह है rosuvastatin 5 मिलीग्राम तथा fenofibrate 145 मिलीग्राम तथा दूसरी स्ट्रेंथ है rosuvastatin 5 मिलीग्राम तथा fenofibrate 80 मिलीग्राम। यह कुछ स्ट्रेंथ है जो अवेलेबल है जो और शुरुआत में जो हमने तीन स्ट्रेंथ इसकी जानी थी वही ज़्यादा चलन में है। अब अगर जाने इस टेबलेट को हम मेडिकल स्टोर पे क्या नाम से खरीद सकते हैं, क्या इसके पॉपुलर ब्रांड नेम है, तो कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम जैसे कि Rosustat F tablet, Rosette F tablet, Rosuvas F tablet, Rosulip F tablet तथा रोज डे एफ टेबलेट। यह इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली कहीं पे भी मिल जाएगी और ये सभी टेबलेट इन तीनों स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। और इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड भी आपको मिले उसे आप आसानी से खरीद सकते हैं, लेकिन उसका जो कॉम्पोजिशन है rosuvastatin तथा fenofibrate होना चाहिए। अब वीडियो में आगे इस टेबलेट की यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो वीडियो की शुरुआत से लेकर अब तक आप जाने गए होंगे कि इस टेबलेट का प्रयोग heart related problem में तथा जो cholestrol की बढ़ी हुई मात्रा है उसको कम करने के लिए लिया जाता है। कुछ बीमारियां जिसमें सबसे पहली बीमारी है हाइपर ट्राइग्लाइसरीडेमिया। यह एक प्रकार की बीमारी है जिसमें जो ट्राइग्लिसराइड है उसकी मात्रा बढ़ जाती है। ये भी एक लिपिड का प्रकार ही है। जब यह मात्रा ट्राइग्लिसराइड की बढ़ जाती है तो उस समय व्यक्ति की जो आर्टरीज है वह थोड़ी हार्डन हो जाती है, कठोर हो जाती है। इसके अलावा पेनिक्रियाज में सूजन आ सकती है या व्यक्ति को स्ट्रोक, हार्ट अटैक इसकी रिस्क बढ़ जाती है और यह समस्या होने पर यह टेबलेट मरीज को दी जाती है। इन समस्या होने का जो कारण है वो मुख्य रूप से कारण है व्यक्ति को ओबेसिटी, मोटापा हो जाना, व्यक्ति अगर डायबिटिक पेशेंट है उसका जो ब्लड शुगर है वह कंट्रोल नहीं रहता, या व्यक्ति की लेजी लाइफ स्टाइल है। इन तीनों ही कारण से व्यक्ति के शरीर में ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ जाता है और वह बढ़ने पर यह टेबलेट दी जाती है। दूसरी बीमारी है हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया। जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें cholestrol की मात्रा बढ़ जाती है। जब व्यक्ति के ब्लड में, शरीर में cholestrol की मात्रा बढ़ जाती है तो सबसे प्रमुख जो समस्या होती है वो ब्लड फ्लो में परेशानी रहती है। इसके अलावा हार्ट अटैक, हार्ट डिजीज़ की तथा स्ट्रोक की जो रिस्क है वह भी बढ़ जाती है। और इसका डायग्नोसिस सिर्फ और सिर्फ ब्लड इन्वेस्टिगेशन के द्वारा ही किया जाता है। जो लिपिड प्रोफाइल है अगर वो करें तो पता चलेगा कि आपका cholestrol बढ़ा है या ट्राइग्लिसराइड बढ़ा है। अगर व्यक्ति का cholestrol बॉडी में बढ़ गया है तो उसके ट्रीटमेंट में उस cholestrol को कम करने के लिए यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। एक और बीमारी है जो लिपिड से जुड़ी हुई है वह है मिक्स्ड डिसलिपिडेमिया। इसके नाम से ही आपको पता चलेगा कि एक से ज़्यादा लिपिड की मिक्स्ड डिजीज़ है, जिसमें हमारे लिपिड में तीन अलग अलग सब्सटेंस है, एच डी एल, एल डी एल तथा ट्राइग्लिसराइड। इन तीनों में से किन्हीं दो लिपिड की एबनॉर्मेलिटी हो जाने पर हम इसे मिक्स्ड डिसलिपिडेमिया कहते हैं। या तो जो हाई एच डी एल है इसका लेवल बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगा, एल डी एल का लेवल बढ़ जाएगा या ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ जाएगा। इन तीनों में से दो की जो प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा हो जाएगी, उनकी रीडिंग में काफ़ी चेंजेज होगा। जब यह स्थिति होती है तब भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। साथ ही कोई व्यक्ति है जिसको आर्टरीज में ब्लॉकेज हो गया हो, जिस कारण से उन्हें स्टंट लगाए गए हो, लेकिन ब्लॉकेज तो तीन से चार अलग अलग थे, लेकिन स्टंट एक ही लगाया गया, दो लगाए गए, दो ब्लॉकेज छोटे थे, तो स्टंट लगाने के बाद जो अदर छोटे ब्लॉकेज होते हैं उनको गलाने के लिए भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। ओवरऑल cholestrol तथा ट्राइग्लिसराइड से जो जुड़ी हुई समस्या है, उनके बढ़ जाने पर जो समस्याएं होती है उनको ठीक करने के लिए यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा एडवाइस की जाती है।
अब अगर जाने इस टेबलेट को लेने पर व्यक्ति को क्या क्या साइड इफेक्ट दिखाई देते हैं, तो जो कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को नोजिया या वोमिटिंग हो सकती है। इसके अलावा सिर दर्द रहेगा, मांसपेशियों में दर्द हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, कमजोरी महसूस होगी और पूरे दिन नींद आए जैसा लगेगा। इस तरह के कुछ साइड इफेक्ट कॉमनली देखे गए हैं। यदि ये या इसके अलावा दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट को मिले तो तुरंत ही इस टेबलेट को लेना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस टेबलेट की क्या डोज होती है, इसको किस तरह से लेना चाहिए। इस टेबलेट की जो अलग अलग तीन स्ट्रेंथ थी जो ज़्यादा चलन में पाँच मिलीग्राम, दस मिलीग्राम तथा बीस मिलीग्राम, इनमें से जो टेबलेट दी जानी है उसका डिसीजन व्यक्ति की जो ब्लड की रिपोर्ट आती है उसके अकॉर्डिंग ही लिया जाता है। यदि ज़्यादा cholestrol बढ़ा हो तो उसको ट्वेंटी मिलीग्राम की दी जाएगी और कम बढ़ा हुआ है तो पाँच मिलीग्राम की उसे दी जाएगी। यह टेबलेट जब भी मरीज को दी जाती है दिन में एक बार, स्पेशली रात को सोते समय लेने की इसको सलाह दी जाती है। इस टेबलेट को खाने के पहले या खाने के बाद दोनों समय में लिया जा सकता है। इसके ड्यूरेशन की बात करें तो इनिशियली डॉक्टर द्वारा पहले सात दिन तक दवा दी जाती है, लो स्ट्रेंथ में दी जाती है। जब वह स्ट्रेंथ व्यक्ति में अच्छा रिजल्ट बता देती है तो उसी स्ट्रेंथ को रेगुलर कंटिन्यू कर दिया जाता है और अगर ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता तो उस, उस स्ट्रेंथ को बढ़ाकर रेगुलर उसे दिया जाता है। यह जो टेबलेट है cholestrol के तथा ट्राइग्लिसराइड के लेवल को बढ़ाने के लिए एक सपोर्टिव ट्रीटमेंट है। यदि इसको फास्ट तथा लॉन्ग टर्म के लिए आप घटाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको लो फैट की डाइट लेनी होगी, एक्सरसाइज करनी होगी। यदि आप स्मोकिंग करते हैं स्मोकिंग छोड़ना होगा, अल्कोहल के सेवन को बंद या कम करना होगा। यदि बहुत ही ज़्यादा एडिक्ट है तो वह उसे कम कर दे। इस तरह की अगर आप एडिशनल चीज़ें करते हैं तो आपका cholestrol जल्दी से कम होगा और लंबे समय तक कम ही रहेगा। और अगर प्रेगनेंसी की बात की जाए तो प्रेगनेंसी में सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर के सलाह पर बहुत ज़्यादा आवश्यकता होने पर डॉक्टर द्वारा इसे लिमिटेड डोज में दिया जाता है। इन्हें इसे बिना डॉक्टर की सलाह प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग मदर में नहीं लेना चाहिए, इवन अदर पेशेंट को भी नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों यह पूरी जानकारी थी rosuvastatin तथा fenofibrate tablet के बारे में। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी मिलने के साथ वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब करें और जो पास में बेल आइकन आ रहा है इसको भी दबा दें, जिससे कि आने वाले वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित आदेश के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.